वाड्रोब को और्गनाईज करना यकीनन एक बेहत बोरिंग काम लगता है है ना? इसलिए अक्सर हम इस काम को नजरन्दास कर देते हैं सोचते हैं चलिए जब टाइम मिलेगा तब हम इसे और्गनाईज कर लेंगे बस हम इस बात से परिशान रहते हैं कि इसकी क्लीनिंग की शुरुवात हम कहां से करें अगर आपकी अलमिरा में भी कपड़ों का धे लगा है और आप इसे सही तरीके से और्गनाईज नहीं कर पाते हैं या जब भी हम इसे और्गनाईज करते हैं तो यह फिर से बहुत जल्दी खराप हो जाती है तो आज मैं आपके साथ में 13 टिप्स में लेकर आई हूँ इनकी मदद से आप अपनी अलमिरा को महीनों ही तक नहीं साल भर तक आप इसको बहुत अच्छे से और्गनाईज रखेंगे हेलो फ्रेंड्स नमस्ते और विल्कम बैक टो माई चैनल मेरा नाम रीना है मैं यहाँ पर होम मेकिंग वीडियो लेकर आती हूँ तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह इंटरेस्टिंग सा वीडियो सबसे पहले टिप मेरी यह है कि आप अपनी अलमिरा को और्गनाईज करने से पहले उसको अच्छे से खाली कर दीजिए अगर आप इसे खाली नहीं करेंगे ना पूरी तरह से तो फिर आप जब इसको आपको परेशानी हो सकती है तो इसलिए आप उसको पूरी खाली कर दीजिए अगर आपके अलग-अलग शक्षन बने हुए हैं कैबिनेट्स हैं तो आप एक एक करके भी उन्हें जो है क्लीन करके आप उनको और्गनाईज कर सकते हैं तो यहाँ पर हमारा जो अलमिरा है उस तो आपने जो और्ट रोप के कपड़े आं उन्हें जो न को झाली जाएगी तो यहां पर जो है मैने अपनी यह दूरप अच्छी दरहीं से कहली कर लिया है इसके बाद आपको करनी है कपड़ों की छटाऐ हम सभी की ना वार्ट रोप में और सामन ऐसे होते हैं जो जो हमने अपनी wardrobe में रखे होते हैं, उन्हें हम कभी इस्तेमाली नहीं करते हैं, और इसे जो है हमारी wardrobe में जगा घिरती रहती है, तो आप एक अलग bag रखिए और उसमें कुछ कपड़े जो आपको नहीं पहनने हैं, आप किसी ज़रुरत मन को दे सकते हैं, और जो ज़्यादा फटे वे हैं, पुराने हैं, खराब हैं, उन्हें आप अलग रख दीजिए, कई बार क्या होता हैं कि हमारे wardrobe में जो winter के कपड़े होते हैं वो भी पड़े होते हैं, तो आप उन्हें अलग packet में रखके, आप उसको store room में या जहां पर भी आप अपने winter के कपड़े रखते है तो यहां पर मैं सारे कपड़ों को जो हैं, आप छटाई कर रही हूँ, तो जो top टी शिर्ट हैं उन्हें अलग रखूंगी, जो dresses हैं उनको अलग रखूंगी, तो यहां पर मैंने कुछ dresses हैं, उन्हें hangar पे मुझे रखना है, तो मैंने इस तरीके से रख लिया है, जो सलव इसमें से आपको जब आप इनको कैटेग्री में रखेंगे जब इनकी छटाई करेंगे ना तो आपको बहुत सारे ऐसे कपड़े भी मिलेंगे जो आप यूजी नहीं करते हैं तो यहां पर मैंने जो साडियां वगर थे जो भी ब्लाउस पेटी गोट हम पहनते हैं उन्हें मै आप डिसकार्ट जरूर कीजे कपड़ों का तो यहां पर मेरे पास कुछ कपड़े ऐसे थे जो मैंने अलग रखती हैं तो मैं यह जो है किसी जरुरत मन को दे दूँगी फोर टिप है अलमिरा को और्गनाईस करने से पहले उसकी अच्छे से जो है डीप क्लिनिंग करना बहुत ज़्यादा जरूरी है तो यहां पर जो है मैं क्लिनिंग स्प्रे है इसका यूज कर रही हूँ और एक माइक्रो फाइबर मैंने क्लोथ लिया है इसे बहुत अच्छ की है और जब भी मैं कुछ लेती हूँ मुझे पसंद आता है तो मैं आपके साथ में उसका रिव्यू जरूर शेयर करती हूँ तो मैंने भी जूग ब्रेंट से मैंने एक सिलिंग बैग और मैंने फुट वियर ली है तो चलिए मैं इसको उपन करके आपको दिखाती हूँ उ ढूलब के मैंने फटह डूटाओ लोक एक इंडियन ब्रेंट जो पीटा सेटिफाइड प्रेंड है और इसके सबसे बड़ी जो खूबी है ना वह है यह प्रावडली में लितिए हं 100 % वेगण है क्कौलिटी फिर GPS हैं तो की फीयोष पाel से सारी प्रॉड़क्ट हेनमीड होते हैं यानि की हैंड़क्राफ विद लव टो यहां पर हमने बैक को कॉपन किया अंदर की साइड में आपको इस तरह की जिप मिलेगी सेम आपको बैक साइड में भी एक जिप मिलती है और इस में जो फैबरिक यूजे कि वेगन लेदर है, प्रेंट और डिजाइन बहुत अच्छा है, कॉलिटी और फिनिशिंग भी आपको काफी अच्छी मिलती है सेकिंड मैंने लिया है, यहाँ पर फुट वियर, तो यहाँ पर आपको बहुत तरह के डिजाइन में आपको यहाँ पर फुट वियर मिल जाएंगी, जो कि बहुत ही ज़दा कमफुटेबल होती है और यह सुपर स्पॉंजी कमफुटेबल है, तो आप देख सकते हैं, इससे जो है आप पहनेंगे पैरों में तो आप बहुत ही कमफुटेबल फिल करेंगे बैक साइड में इसका सोल में डिजाइन जो दिया हुआ है, बहुत अच्छा है, अच्छे ग्रिप के साथ अब को मिलता है, इसमें जो सीक्वेंस लगा हुआ है, इसके फिनिशिंग बहुत अच्छी है, अगर आप यह लेना चाते हैं, जो कोई भी प्रॉड़क्त तो यू पैक जो भी आप कॉलेज गोइंग अगर गर्ल्स है तो आपको बहुत तरह की डिजाइन्स के आपको बैक मिल जाएंगे, फुट वेर में भी इनका काफी अच्छा जो है कलेक्शन आपको देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर यह सीलिंग बैक को आप इस तरह से आप होने चाहिए, इसके लिए आप मजबूत हैंगर का इस्तमाल करें, यहां पर मैंने ड्रेसे हैंग कर ली है, नीचे के साइड में यहां पर जितनी भी जीन्स हैं उनको मैंने बिना और्गनाइजर के मैंने एक के उपर स्टैक करके मैंने रखा है, इस तरह से बहुत ही अच् और्गनाइजर रहेंगे और आपको पता भी होगा कि हमने इसमें क्या रखा है, इसी तरह से मैंने यहां पर एक यह मैंने ऑनलाइन लिया था एमेजॉन से, इन सभी के लिंक आपको मैं डिस्क्रेप्शन बॉक्स में दे दूँगी, तो इन में मैंने यहां पर साड़ियां और आगे से इसमें ट्रांस्परेंट है, तो दिख जाता है कि इसमें कौन से साड़ियां है, या कौन से कपड़े मैंने रखे हैं, तो इस तरह कि जो और्गनाइजर बॉक्स होते हैं, इसमें काफी सारे कपड़े आ जाते हैं, तो यहां पर मैंने एक बॉक्स में कम से कम 12- काफी सारी साडियां इन बैक्स में आ गई है तो मैंने ये साडिया ना उपर की साइड में रखी है क्योंकि ये इतनी ज़्यादा मैं यूज करती नहीं हूँ जब कहीं पार्टी फंक्शन में जाना होता है तब ही ये इस्तमाल होती है तो यहाँ पर मैंने अलग-अलग कपड़ों को रखने के लिए मैंने अलग-अलग और्गनाइजर का यूज किया है यहाँ पर यह DIY मैंने किया था यह बॉक्स और यह आपको ऑनलाइन भी आपको मिल जाएगा तो यहाँ पर कुछ सूट्स मेरे ऐसे हैं यहाँ पर यहाँ पर इस तरह के मैंने ट्रांस्परेंट पैक का मैंने यूज किया है यह मैंने चांदी चौक से लिया था और एटी रुपीज के मुझे टैन मिले थे और आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं इनका मैं लिंक दे दूँगी तो इसमने काफी सारे कपड़ आ जाते हैं और विजवल हो जाते हैं और जो आपके अगर हैवी सूट्स शील्क हैं तो खराब नहीं होते हैं अगर आप इस तरह से पैक करके रखते हो तो यहां पर मैंने जो beach वाला section है , यहां पर मैंने सारे suits मैंने रखे हैं गुछ कुछ जो कुछ जो कुर्टी वाले वाले प्लाजो मैंने रखे हैं इधर जो कुर्ती वाले होते हैं इधर मैंने कुछ नाइट सूट्स हैं जो मैंने वो रखे हैं इस तरह से आप अलग-अलग कैटेगरी में अपने कपड़ों को और्गनाइस करते हैं तो आपको पता रहता है और निकालते समय भी जो है यह इधर दर नहीं होते हैं जो भी पर प्लास्टिक टेबल है उसमें इतनी स्पेस नहीं है तो यहां पर मैं जो है अपनी जो है अपनी जोहल्री को रखती हूं तो यह चोटा बॉक्स रखा है जब कभी उतार के निकालना हो तो यहां पर मैं रख लेती हूं इस जो पर शारी जितने भी नेकलेस वगरा है इस तरह से अलग अलग बास्केट में अलग तरह के कपड़ों को रखने से काफी सारा स्पेस बच जाता है आपको पता होता है कि यहां पर हमने क्या रखा है और इनकालना रखना भी आसान रहता है नेक्स टिप यह है जो हमारी अलमीरा है उसके आप डोर को भी यूटिलाइस कीजिए तो यहां पर आप कमांड हो गया इस तरह के होक आप रख सकते हैं यहां पर काफी सारा सामान आपका जो हैंग हो जाएगा जैसे सकाफ होते हैं बैक्स होते हैं बैल्ट्स होती हैं यहां प यह है फ्रेग्नेंस के लिए आप कोई भी इस तरह के जो फ्रेग्नेंस पाउचिस आते हैं वो आप ले सकते हैं या फिर आप कॉटन की बॉल बनाकर उसमें एसेंशन्चल ऑईल आप उसमें डाल दीजिए उसको किसी भी कॉर्णर में अलमिरा के अंदर रख दीजिए आपके यहां पर कुछ भी एसेंशन्चल पाउच वगर आप लगा के रखते हैं तो आपके कपरों से बहुत अच्छी खुश्बू आएगी अलमिरा को इस तरह से आप और्गनाइस करके रखें कि सारा सामान वीजिबल हो अगर आप कुछ ऐसा सामान है जो आपको दिखाई नहीं इसे तरह और अबया तो यहां पर बैक्स कर दो चाही है तो यहां पर मैंने guys एक्री करदे हैं जो आगी में पर 1 पार्टी बेग्स मैंा झालते हैं पर रहे हैं। यहाँ पर नीची की साइड में मैंने कुछ बैट सीट मैंने रखी है और इनको मैं इस तरह से छोटे से फोल्ड बनाके स्क्वाइर में मैं रखती हूँ इससे ना छोटी सी जगह में आप काफी सारे जो है अपने कपड़ों को और्गनाईज कर सकते हैं तो पीछी की साइड म मैंने कुछ बैट सीट रखी है तो इस तरह से रखे हैं कि यह जो है दूर से भी विजिबल हो जाएं उपर मैंने यहाँ पर वैनिटी रखी है मेकप वैनिटी है और यहाँ पर मैंने हैर का सामान रखा है जैसे ड्रायर हो गया आइनिंग मशीन हो गई टॉंग हो गया है त जो मैंने 13 टेप्स आपके साथ में शेयर किये हैं ये आपके काम आए हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजेगा मैं मिलती हूँ आपको अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड लॉट्स अफ लव